हेलो बच्चो, मैसेल्फ डॉक्टर परशांद कुमार दिसाई, असिस्टम प्रोफेस्सर, डिपार्टमेंट ओफ फार्मा कोगनोसी, लाचु मेमोरियल कॉलिज अफ साइन्स एंड टेक्नलोजी जोधपुर राजस्तान बच्चो, आज जो हम टॉपिक डिसकस करने वाले हैं, वो टॉपिक हमारे बी फार्म सिक्स सेमिस्टर के, हर्बल ड्रेक्ट टेक्नलोजी के सब्जेट के अंदर मैंचन है, और जो टॉपिक का जो नाम है, हर्बल कॉस्मेटिक्स, और हर्बल कॉस्मेटिक्स के अंदर जो मतलब they are obtained from the plants तो those colors which are obtained from the plants they have been termed as a herbal colors तो कई परकार के advantages effect होते हैं जो कि herbal color के द्वारा produce होते हैं और मैं यहाँ पर आपको थोड़ा सा indicate करना चाहूँगा कि आप जो first slide देख रहे हैं यहाँ पर मैंने चार pictures बनाई हुई चार pictures को show किया है और यह जो four pictures हैं वो specifically हमारी herbal colors plant के example हैं एक एक करके discuss कर लेते हैं short में पहला जो आ रहा है वो है हमारी healthy very popular drug पता नहीं कितने topics में हम healthy के बारे में पढ़ चुके हैं क्योंकि इसकी इतनी ज़्यादा importance है चाहे वो medicinal activity के terminology के point of view से बात करें चाहे हम इसके other applications के form में बात करें जैसे कि एक application आ रही है colors की form में तो healthy is a very popular drug जो के color को impart करने के लिए भी responsible है और यह भी हमें plant source से ही obtain होती है इसलिए herbal colors की category के अंदर आएगा दूसरा जो example आ रहा है जो screen पे आपको दिखाई दे रहा है वो है हमारा saffron जिसको हम केसर के नाम से भी जानते हैं flower से obtain होने वाली flower से obtain होने वाला एक बहुत ही popular color है next जो आ रहा है very popular mehndi जिसको हम हिना के नाम से भी जानते हैं जर्णरी शादी समारों के अंदर इसको use ही किया जाता है और कई परकार की application में या फिर formulation में भी इसको use कर सकते है color imparting के लिए और यह जो last जो picture यहां पर दिखाए गई है यह हमारा पलाश पलाश के फूल या फिर इसको एक नाम से और जाना जाता है टेसू के फूल के नाम से भी जाना जाता है बहुत ही बढ़िया सुगंदित सुगंद आती है इसमें से color तो impart करता ही है उसके सासथ बहुत ही बढ़िया fragrance और aromatic order भी इसके द्वारा produce होता है तो यहां फिर बच्चों आपके सामने screen पे चार जो picture दिखाए गई है यह चारो चारो एक्जामपल जो है वो हमारे herbal colors के आते हैं और इनका जो detail में हम जो discuss करेंगे वो हम आने वाली slides के अंदर करेंगे description of the herbal colors के अंदर contents के बारे बात कर लेते हैं content में केवल दो ही content रखे है introduction of herbal colors और description of the herbal colors number one आ रहा है introduction of herbal colors तो herbal colors को अगर define किया जाए तो किस तरीके से herbal colors को हम define कर सकते हैं the herbal colors are made from the plant extracts wherein leaves flowers bark and the plant roots are used to obtain the required color generally यहाँ पे definition के अंदर बात करें बहुत ही simple और बहुत ही असानी से समझने वाली definition को यहाँ पे लिखा गया है herbal colors वो component है जो कि हमें plant extracts से obtain हो रहे हैं और वो plant extract किसी भी plant के part का हो सकता है जो कि color produce करने के लिए responsible है वो leaves हो सकती है वो flower हो सकते है वो bark हो सकते हैं वो plant roots हो सकते हैं जो कि required color को produce करने के लिए responsible है तो उन्हें को यह हम herbal colors को बोला जाएगा herbal color इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि यह जो colors हमें plant से obtain हो रहे हैं इसलिए इनको ह हरवल color के नाम से जानते हैं अगर हम कोई भी हरवल कलर को यूज़ कर रहे हैं तो उसकी कुछ ने कुछ specific properties होने चाहिए या फिर कुछ standards parameter होने चाहिए जो कि उनको fulfill करना जरूरी है सबसे पहले हम बात करते हैं a point they should be free from foreign particles falling particle का मतलब है उसमें किसी परकार की कोई impurities उसके अंदर present नहीं होने चाहिए जैसे कि यहां पर बताया गया है कि जो color जो हमें obtain हो रहे हैं वो हमें plant part से obtain हो और जो plant से वो हमारे crude plant की category के अंदर आते हैं और जहां पर भी word crude plant आ जागा इसका मतलब क्या है वो plant जो कि हमें natural source से obtain हो रहे हैं तो जो भी plant पार या फिर plant हमें natural source से obtain होगा वो भी इससी बात है उसके अंदर कई परकार की impurities present होंगी ही होंगी which are dust के form में हो सकते हैं soil के form में हो सकते हैं animal fecal matter की form में हो सकते हैं for that reason वो impurities को reduce करना या फिर दूर करना ज़रूरी है उसी के बाद हम उसको use कर सकते हैं तो they should be free from any kind of the foreign particles number two is the most important जो colors जो हमें obtain होरे है herbal source से they should be non-toxic जैसे कि हम जानते हैं कि हम कई परकार के जो colors हैं उसको अपने skin के उपर use करते हैं अपने skull के उपर use किया जाता है तो उनके द्वारा किसी परकार की भी कोई ना कोई disease condition या फिर कोई uncomfortable condition वो produce नहीं होनी चाहिए इसलिए उनको non-toxic की category के अंदर होना जरूर है तो they should be non-toxic in nature किसी परकार का वो chemical reactions ना करें किसी परकार की उनके द्वारा compatibility ना पाए जाए जिसकी वज़े से वो हजाड़ा सिफेक्ट produce कर पाए हमारे skin के साथ या फिर हमारी scalp के साथ तो they should be non-toxic C आ रहा है contained uniform particle size generally जब हम कोई भी herbal color को use करते तो mostly वो powder form में ही use किया जाता है powder form में use करने बाए उसको पर पाउडर form में convert करने के बाद उसको paste form में convert किया जाता है उसके बाद उसको use किया जा सकता है तो जब हम powder form में यूज़ कर रहे हैं तो जो particle size जो होता है वो uniform होना चाहिए अगर uneven particle size अगर पाय जाएगा तो वो irritations को produce कर सकते हैं जिसकी वज़े से uncomfortable produce हो जाएगा number D जो आ रहा है not produce irritation to the skin and the scalp तो किसी भी परकार की जो irritations है किसी परकार की chemical reactions या फिर किसी परकार की जो reactions है वो हमारे body organ के साथ नहीं होना चाहिए जैसे कि अब body organ बारे बात करें तो skin के साथ किसी परकार का उसका कोई interaction नहीं होना चाहिए they should be inert in nature scalp के साथ किसी परकार का उनकी reactions नहीं होने चाहिए they should be inert in nature के बाल कलर imparting का main काम वो कर रहे हैं वो produce कर रहे हैं वगर उसके अलावा कोई और reactions वो produce ना कर रहे हैं जिसके वज़े से हमें कई परकार की दिक्कते नहों जैसे कि हम skin को use कर रहे हैं skin के ओपर in colors को use कर रहे ह तो skin के ओपर किसी परकार की irritation produce नहीं होने चाहिए irritations का मतलब है किसी परकार की redness किसी परकार की कोई itching इस परकार की कोई भी activities herbal colorant को use करने के बाद वो produce नहीं होने चाहिए तो this the herbal colorant should contain the ideal properties तो इन कुछ मानकों के अंदर कुछ standards parameter के अंदर उनको रखना जरूरी है जिसकी व analysis कर सकते हैं और उनको हम formulations की form में इसको use किया जा सकता है formulation का नाम किव लिया जा रहा है क्योंकि जो कई परकार के जो colorants हैं वो हमारे skin care products के अंदर use होते हैं कई परकार के जो colorants है वो hair dye, natural dye के form तो इसलिए इनके अंदर किसी परकार की भी कोई भी toxic element present नहीं होना चाहिए foreign matter से बिलकुल फिरी होने चाहिए particle size नंका uniform होना चाहिए किसी परकार की irritations, redness, itching, किसी परकार की skin uncomfortable condition ये produce नहीं करने चाहिए अब बच्चों हमारे सामने example आ रहे हैं second heading के अंतर के जिसका नाम है description of the herbal colors यहां पर हम उन drugs के बारें बात करेंगे जिनके द्वारा हमें color obtain हो रहा है और वो जो color जो obtain हो रहा हो हमें harp से obtain हो रहा है तो यहां पर यहां पर आप देख रहे हैं आपके सामने कि जो table बनी हुई है उसको चार column के अंदर divide किया है जो कि जिनके अंदर heading रखी है herbal source, biological source, active constant और uses किसमें condition में वो use हो रही है सबसे पहले जो drug आ रही है वो हमारी पलाश जैसे मैंने आपको बताया था पलाश जो है उसको टेसू के फूल के नाम से भी जाना जाता है और अगर हम जब इसका पूरे के पूरे जो flowers की blooming conditions होती है मतलब पूरा जो flowers है पूरे तरीके से खिल जाते है तो ये जो पेड जिसके ओपर लगते हैं वो पूरा का पूरा लाल कलर का दिखाय देता है इसके लाल कलर के दिखाय देने की वज़े से ही इसको एक नाम से जाना जाता है the fire of the forest ऐसा लगता है कि जैसे जंगल में आग लग गई हो इस परकार का इनका vibrant red color के flowers इसके द्वारा produce होते हैं जिसकी वज़े से इसका नाम रखा fire of the forest के नाम से भी इसको जाना जाता है इसको एक नाम से और जाना जाता है जो कि बहुत ही popular है टेसू के फूल generally अगर हम बात करते हैं हमारा फेस्टिवल होली फेस्टिवल होली फेस्टिवल में यहाँ पर तो अगर हम रास्तान में देखते हैं या फिर अगर इतना ज़्यादा टेसू के फूल को यूज़ नहीं किया जाता पाउडर फूम में करते हैं और फिर इससे color produce किया जाता है तो जो गुलाल जो होता है टेस्टिवल के फूल से ही गुलाल की भी manufacturing बहुत ज़्यादा होती है तो जब हम पलाश के बारें बात करते हैं तो it is generally obtained from the flowers और flowers के भी generally हमें जो main petals हैं जो stigma part होगा उसके द्वारा जो flower parts है उसके द्वारा इसको पलाश के flower से color produce किया जाता है botanical name जो है वो है butia monosperma इसकी जो family होती है वो थी papulinacee जब हम इसके active constant के बारें बात करते हैं इसके अंदर पाया जाते है chacons and the aurons ये दो type के active constant है जिनके होने की वज़े से इनका bright color produce होता है butene, butene, flavonoids and the steroids are the other name of the drug the other active constant which are present into the phalash ये chemical categories है flavonoids और steroids जो कि हमारे phalash के अंदर पाया जाती है और ये जो हमारा जो phalash है natural coloring dye की form में उसको ज्यादा तर use किया जाता है number two जो आ रही है वो हमारी important है कर्मरेक जिसको महलदी के नाम से भी जानते है कर्कुमा के नाम से भी जानते है इसको इसका root and rhizome part जो होता है कर्कुमा लॉंगा इसका बोटैनिकल नेम है और इसकी फैमिली जो होते है जिनजी ब्रेसी है कई परकार की chemical categories हमारे कर्कुमा ड्रक के अंदर present रहती है कार्बो हाइडिट पाए जाएगा water content होगा protein होगा essential oil होगा वगर major जो हम category के बात करते है active constant की form में इनका main जो active constant वो होता है कर्कुमिनोइड्स और कर्कुमिनोइड्स में भी तीन परकार के active constant पाए जाते हैं एक तो होता है हमारा कर्कुमिन एक होता है हमारा डैसमेटोक्सी कर्कुमिन और एक होता हमारा बिस्ट डैसमेटोक्सी कर्कुमिन यह तीन active constant होते हैं और उनमें भी अगर देखा जाए सबसे important जो अगर color की form में बात कर रहे हैं तो color की form में जो सबसे important जो active constant जो पाया जाता है वो है हमारा curcumin, उसका कारण है, इसके curcumin के होने की वज़े से ही ये जो golden yellow color जो होता है turmeric का, वो produce होता है, तो turmeric के अंदर जो golden yellow colors है, that is mainly produced by the active constant that is the curcumin, next is it is used in Indian clothing, Indian clothing में इसको use किया जाता है डाइंग के लिए, it is used to protect the skin and the food product from the sunlight, तो जैसे कि हम antiseptic cream के बारे में बात करते हैं, तो उसकी अंतरगत हम curcumin को ही use करते हैं, अपने turmeric powder को use के जाता है, तो skin को UV radiation से बचाने का काम करता है, antiseptic कि तरह भी काम करता है, इसलिए skin preparation के अंदर use होने वाली बहुत ही बढ़िया drug है, और natural dye के अंदर भी उसको use हम कर सकत है, next जो drug आ रहा है, वो है हमारा saffron, saffron को हम केसर के नाम से जानते हैं, और यह जो हमारा केसर है, इसको एक नाम से और जाना जाता है, crocus, इसका जो part है, वो flower part use होता है, और उसमें भी specifically stigma और जो style part जो होते हैं, flower के, वो ज्यादा तर use होते हैं, और इसका जो botanical name है, वो ह crocus, sativus, इसकी जो family होती है, वो है iridacy, इसके अंदर active constant जो पाये जाते हैं, जो की color produce करने के लिए responsible है, वो है हमारे carotenoids, और carotenoids में भी crocine, picrocine, crocetine और saffron are the major active constant, यह भी हमारा natural coloring dye के तरह use होने वारा, एक इसका जो use है, saffron का वो natural coloring dye के फॉर्म में उसको use किया जाता ह है, next जो आ रहे है हमारी drug, जिसको हम हेना, जिसको हिंदी में महनी के नाम से जाना जाता है, हेना एक dye की रूप में इसको use करते हैं, जो की prepare की जाती है, from the plants, specifically जो leaves part जो होता है, इसको use किया जाता है, dry किया जाता है, उसको dry करने वो इसको powder form में convert कर लिया जाता है, जो plant का जो नाम है, वो है हमारा लासोनिया इनर्मिस, इसका botanical नेम है, लासोनिया इसका genus हो गया, इनर्मिस इसकी species हो गई, लित्रेसी इस दा फैमिली ऑफ दहिना, इसकी अंदर जो derivatives पाई जाते हैं, chemical constant category के अंदर, वो है हमारे naptoquinone derivatives, बहुत important active constant आ रहा है, जिसका नाम है लास लासोन के ऊपर एक बार question पूचा गया है, drug inspector के, drug controller officer का जो एक competitive exam हुआ था, उसके अंदर पूचा गया था question, the lawson is the main active constant of which drug, तो चार ड्रग के नाम लिख्या गया है, तो उसमें एक drug थी हमारी महंदी, तो जो महंदी का जो color जो होगा mainly, वो लासोन के होने की वज़े से ही produce ह होता है, जो की naphthoquinone derivatives होते हैं, अगर इसको chemical के form में उसको अगर बोला जाए, two hydroxy one four naphthoquinone इसके अंदर परजेंट होता है, जो की lawson के नाम से जाना जाता है, steroids भी contain करता है, law esterols, stigma esterols and the beta cetosterol इसके अंदर परजेंट रहते हैं, cow marines इसके अंदर परजेंट रहेंगे, law cow marines active constant है, जो की इस category के अंदर आता है, luteulin, three glucoside जो है वो active constant है, जो की flavonoid की category के अंदर पाय जाएगा, जब हम इसके uses के बारे बात करते हैं, तो it is act as a dye, हिना used to dye the skin, hairs and the fingernails, as well as fabric including silk wool and leather को ये हमारे dye करने के काम में लाया जाता है, अब एक जो ड्राग आ रहे हैं बच्चों, ह उपर है कि आप इसे याद करो या ना करो, क्योंकि अगर herbal colors की form की category के अंदर आता है, तो herbal colors की अंदर, जो आज यह जो हम example पढ़ने वाले kokneal insect, नाम अपने आप indicate कर रहा है, insect, तो यह insect से obtained होने वाला color है, तो आप अगर चाहें तो इसको याद कर सकते हैं, नहीं याद करन है, अगर exam में question आता है, herbal colors के उपर, तो अगर आप चार्ड रख का description उपर वाली लिख की आजाएं, तो बिल्कुल भी गलत नहीं होगा, और अगर additionally अगर आप लिखना चाहते हैं, अपने questions के answer में, तो आप यह insect, यह एक example यहाँ पर add-on कर सकते हैं, मगर special note जरूर डाल दे यह जो एक scaly insect होता है, dactylopias cocus, इसका scientific name है, family जो है, वो dactylopidae ही है, इसकी family, अगर हम इसके color के बारें बात करते हैं, तो insect जो है, वो produce करते हैं, अगर इसके active constant के बारें बात करते हैं, तो एक active constant होता है, इसके अंदर जिसको बोला था, carminic acid, और यह जो carminic acid है, यह typically 17 to 24 percent of dried insects weight होता है, can be extracted from the body and the eggs, यह जो carminic acid है, यह insect की body और eggs से extract out किया जाता है, और जब इसको extract out कर लेते हैं, carminic acid को, उसको mix कर दिया जाता है, aluminium के साथ और calcium salt के साथ, to make the carmin die, carmin die को produce करने के लिए, it is also known as the cochineal, तो carmin die और cochineal जो है, हमें insect से obtain होता है, उसकी body से और eggs से उसको extract out किया जाता है, और फिर calcium और aluminium के साथ उसको mix कर दिया जाता है, जिसकी वरिया से carmin die की formation होती है, और इसके अगर use के बारे में बात करते हैं, it is used as a color in food and the lipstick की formulation में इसको ज्यादा तर use किया जाता है, तो मैं फिर से repeat करता हूँ, जो last वाला जो cochineal insect, जो natural red है, आप इसको याद भी कर सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं, क्योंकि herbal source के अंतरकत नहीं आता है, that is comes under the insect source, तो मुझे अच्छा लगा, इसलिए मैंने थोड़ा extra knowledge के लिए आपको यहाँ पे इसको impart कर दिया, तो बच्चों यहाँ पे हमारे कुछ यह जो example से description जो होता, herbal colors का, वो complete होता है, next जो है, अगर आपके कोई भी queries हो, मैं इस lecture को YouTube के upload कर लूँगा, उसके comment section में जाके आप अपनी queries लिख सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा उसका answer देने के लिए, I hope you like the lectures, thank you, thank you very much.